Hello friends, welcome to my YouTube channel. दोस्तों, मेरे YouTube channel kitchen with Alka में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा ताकि आपको मेरी वीडियो मिले सबसे पहले। तो आइए शुरू करते हैं।
कद्दू वाली दाल बनाने के लिए हमें चाहिए चने की दाल। चने की दाल को मैंने ले लिया है और इसको धुलकर मैंने पाँच मिनट के लिए रख दिया था और ये फूल गई है। चने की दाल को पहले ही धुल के रख दिया जाए तो ये जल्दी से पक जाती है, नहीं तो पकने में बहुत टाइम लगता है। और कद्दू को बिना छिलका उतारे ही छोटा-छोटा काट लिया है, हल्दी लिया है, गरम मसाला लिया है थोड़ा सा थोड़ा सा धनिया पाउडर और नमक स्वादानुसार डालना है। एक कुकर में हम डाल देंगे पहले चने की दाल को और इसमें डाल देंगे कद्दू को। कद्दू चने से कम ही लेना है, बहुत ज़्यादा नहीं। अब हम डालेंगे इसमें हल्दी और मसाले, नमक स्वादानुसार। इसमें पानी हमें इतना डालना है कि ये पक जाए, ना बहुत ज़्यादा पतली रहे और ना बहुत ज़्यादा गाढ़ी। अभी हम ढक्कन को बंद कर देते हैं और इसको पकने के लिए रख देते हैं। पाँच छः सीटी तक ये दाल पक के तैयार होती है, क्योंकि चने की दाल पकने में टाइम लगता है। और सीटी आ गई है, हम चेक कर लेते हैं, चने की दाल पक गई है। इसको हम निकाल लेंगे एक बर्तन में और अब हम इसमें लगाएंगे तड़का। तड़के से ये दाल बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन जाएगी। तड़के के लिए मैंने प्याज को काट लिया है बारीक एकदम और लहसुन काट कर ले लिया है, अदरक कद्दूकस करके ले लिया है, हींग ले लिया है, जीरा, सरसों और दो लाल मिर्च लिया है। एक पैन में तेल गरम करेंगे, जीरा और सरसों डाल देंगे। ये चटकने लगे तो इसमें हम हींग डाल देंगे, कटी हुई लहसुन डाल देते हैं, कद्दूकस की हुई अदरक और प्याज डाल देते हैं। हींग डालना बहुत ज़रूरी है क्योंकि हींग से इस दाल का टेस्ट बहुत अच्छा बन जाता है। और इसको सुनहरा होने तक हम फ्राई करेंगे। और अब हम इसमें मिर्ची डाल देंगे। मिर्ची हम बाद में डालेंगे, पहले डालेंगे तो ये जल जाएगी। तो तड़का तैयार है, इसको हम सीधे डाल देते हैं दाल में। थोड़ी सी कटी हुई हरी धनिया डाल देंगे जिससे ये दाल देखने में अच्छी लगेगी और टेस्ट भी बहुत अच्छा बन जाएगा। अभी ये दाल हमारी एकदम रेडी है खाने के लिए, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। जब आप अरहर की दाल खाते खाते बोर हो जाएं तो इस तरीके से आप थोड़ा सा चेंज कर सकते हैं कद्दू वाली दाल बना करके। कद्दू हम किसी भी दाल में डालकर बना सकते हैं, लेकिन चने की दाल के साथ इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। तो आप इस तरीके से बना करके खाएं, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी ये दाल। दोस्तों, आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। Thank you for watching my video.